नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ हर्शिता त्रिपाटी और आप देख रहे हैं VK News जब आप कहीं इंट्रिव्यू के लिए जाते हैं, तो आपके मन में सैकडो सवाल एक साथ चलते हैं जैसा कैसे होगा आपका इंट्रिव्यू? कहीं जादा खडूस तो नहीं होगा? क्या क्या सवाल पूछेगा? क्या मैं जवाब दे पाऊंगा? और ऐसे ही कई और सवाल उस समय आपके दिमाग में चलते रहते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि कम्पनिया अब आपके इंट्रिव्यू को और भी रोमांचक बनाने जा रही हैं? जी हाँ, क्योंकि इस बार आपका इंट्रिव्यू बॉस नहीं बलकि रोबोट ले सकते हैं ये रोबोट बताएंगे कि आप कितने काबिल हैं और क्या आप इस जॉब के लिए योग हैं या नहीं? अब आप थोड़ा कंफ्यूस हो गए होंगे कि रोबोट भला कैसे किसी का इंट्रिव्यू ले सकता है? लेकिन आपको बता दें कि ऐसा मुम्किन है बढ़ती आर्टिफीशल इंटेलिजेंस के तहट अब केंडिडेट के इंट्रिव्यू इंसान के बजायर रोबोट ले सकते हैं रोबोट अल्गोरिदम की मदद से लोगों के चेहरे के हावबाव पढ़ने की कोशिश हो रही है उनकी आवाज से पता लगाया जा रहा है कि उनमें आतनो इश्वास है या नहीं और क्या वे खुश हैं और इसी के हिसाब से आपका सिलेक्शन किया जाएगा रोबोटिक वीडियो असेस्मेंट सॉफवेर का इस्तमाल कमपनियों में हर लेवल की हाईरिंग के लिए किया जा रहा है वही इस बारे में वीबोक्स के सीई ओ निर्मल सिंग ने बताया कि उन्होंने Microsoft के Face Indexive Software को Access Bank में 2017 में अपलाई करने वाले करीब 50,000 केंडिडेट पर आजमाया था सॉफवेर ने घबराहट और खुशी जैसे भावो को लोगों की आखों की मुवमेंट, हाव भाव और आवाज की टोन से समझा था उसी हिसाब से केंडिडेट को नंबर मिले थे, उसके अधार पर ही उनका चैन किया गया था अब कमपनिया इस दिशा में आगे बढ़ रही है तो दोस्तों तयार रहिए अपने आने वाले इंटरव्यों के लिए जहां आपकी मुसीबत किसी बॉस से नहीं बलकि रोबोट से होगी जो आपकी काविलियत को जज करेगा जहां आपके जवाबों से ज्यादा आपके हाव भाव और कॉन्फिडेंस को जज किया जाएगा और बताया जाएगा कि आप उनकी जोब के लिए कितने योग्य है तो दोस्तों आपको हमारी ये खबर कैसी लगी ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना गोलें शुक्रिया